हेलो, कैसे हैं आप? आज हम बनाने वाले हैं सांभर और इसे हम बनाएंगे बहुत ही इजी और क्विक तरीके से मैं इसे बनाने वाली हूँ। फटाफट बहुत बढ़िया सब्जियों से बहुत भरपूर सांभर बनेगा। और सांभर को हम जितनी धीमी आंच में हम पकाते हैं ना, तो सांभर उतना ही टेस्टी बनता है। तो ये आप टिप्स याद रखिएगा कि सांभर को धीमी आंच में पानी डालने के बाद अच्छे से पकाइएगा। तो देखिए बढ़िया सा यहाँ सांभर हमारा दिख रहा है। तो इसे बनाना कैसे है, तो चलिए फटाफट हम चलते हैं अपने किचन की ओर। यहाँ मैंने एक लिया है अपनी कढ़ाई और इसमें मैंने डाला है दो से तीन स्पून तेल। तेल गरम हो गया है, इसमें मैंने हाफ टी स्पून डाल दिया है ज़ीरा और जीरे के साथ डाल दूँगी हाफ टी स्पून राई के दाने। तो ये राई के दाने और जीरे को अच्छे से आप भूंज लीजिएगा। देखिए पटकने लगे हैं। अब ऐड कर देंगे हम इसमें एक चम्मच धुली हुई उड़द की दाल। ये वही उड़द की दाल है जो हम डोसे वगैरह में, इडली वगैरह में यूज़ करते हैं। तो बढ़िया सा देखिए अब इसको भी हम कलर आने देंगे। ये भी फूटने लगे हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच भुना हुआ चना, जिसकी हम चटनी बनाते हैं, ये वही चना है। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स करके अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, इसका कच्चापन हटा देंगे। तो ये देखिए अब ये भी धीरे धीरे फूटने लगे हैं। तो ये बढ़िया सा इसमें कलर आ गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे चॉप्ड कटे हुए प्याज। बारीक कटा हुआ प्याज है, मैंने एक प्याज लिया है बड़ा, और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे इसका कलर चेंज होने तक। इसमें अब मैं ऐड कर दूँगी दो बारीक कटे हुए हरी मिर्च। हरी मिर्च को बारीक काट लीजिएगा और इसको ऐड करने के बाद भी इसको अच्छे से हम चला के भून लेंगे। तो ये देखिए अब इसका कलर बढ़िया सा आने लगा है। कड़ी पत्ते मैंने लिए हैं चार से पाँच, वो कड़ी पत्ते हम ऐड कर देंगे। इसको ऐड करने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूँगी दो से तीन सूखी हुई लाल मिर्च, ये बहुत तीखी वाली ली है मैंने। तो देखिए बढ़िया सा अब इसमें कलर आने के बाद अब इसमें हम मिक्स करेंगे कटी हुई सब्जियाँ। सब्जियाँ आपको जो पसंद है आप लीजिएगा। जैसे मैंने इधर गाजर लिया है, बारीक कटे हुए एक गाजर ले लिया है, ड्रम स्टिक ले लिए जो कि बहुत टेस्टी लगती है अपने सांभर में, और बारीक कटा हुआ लौकी। इन सभी सब्जियों को मैंने अच्छे से धो के काट लिया है और इसे ऐड करके अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। देखिए क्या कलरफुल लग रहा है, बहुत ही बढ़िया सा कलर आ रहा है। इसमें ऐड कर दूंगी एक कटा हुआ बैगन, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो रख सकते हैं, नहीं तो इसे स्किप भी कर दीजिएगा। सब्जी आप अपने हिसाब से रखिएगा। कटा हुआ मैंने एक टमाटर डाला है। एक टमाटर कटा हुआ डालने के बाद इसे अच्छे से हम कर देंगे मिक्स। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं पहले, नमक और हल्दी पाउडर डाल के अब हम इन सब्जियों को अच्छे से कर देंगे मिक्स।
तो ये देखिए, अब मिक्स करने के बाद फटाफट इसे हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये देखिए हो गया है मिक्स, कलर क्या बढ़िया लग रहा है। इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी धनिया, कटी हुई बारीक धनिया। उसे ऐड करने के बाद इसे ढक के हम पका लेंगे। तो ये देखिए सब्जियाँ मेरी गल चुकी हैं। इसमें थोड़ा सा लाल पाउडर, कश्मीरी लाल पाउडर मैंने लिया है, हाफ टी स्पून। कलर आ जाए क्योंकि मैंने हरी मिर्च और ये लाल ड्राई मिर्च यूज़ करी है। तो ये देखिए बढ़िया सा। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे दाल। मैंने एक कप तुअर दाल और आध एक चौथाई कप चना दाल को कुकर में पका लिया था। तो ये सिंपल सा आपको सीटी लगाना है बस ओनली, इसलिए मैंने इसे वीडियो में ऐड नहीं करा। और ये देखिए बढ़िया सा इस दाल को मिक्स करने के बाद अब इसे हम अच्छे से चला देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये मैंने काला नमक लिया है, ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आप ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते। इसकी जगह आप हींग लीजिएगा तड़के में, हींग अगर आपको पसंद है तो। ये मैंने सांभर मसाला ऐड कर दिया है। तो बढ़िया सा दो चम्मच सांभर मसाला ऐड करने के बाद इसे मैं अच्छे से कर दूँगी मिक्स। ये देखिए क्या तो बढ़िया कलर आया है, क्या तो खुशबू आई है। रेस्टोरेंट का सांभर भी इसके आगे फीका है। तो बढ़िया सा ये हमारा सांभर रेडी है। थोड़ा सा थिकनेस है, पानी मिला के आप इसे उबालिएगा धीमी आंच में। और थोड़ा सा मैंने इसमें हरी धनिया मिला दी है। अब इसे मैं धीमी आंच में पकने दूँगी। तो ये देखिए बढ़िया सा सांभर पक रहा है। इसे और मैं धीमी आंच में पकड़ूँगी। जितना धीमी आंच में आप सांभर पकाओगे उतना ही टेस्टी लगेगा। तो इसे सर्व करिएगा आप इडली, डोसा, मेदू बड़ा किसी के भी साथ में। तो वीडियो को लाइक, share, subscribe ज़रूर।